जय Shri Krishna friends, welcome to Banke Bihari dresses. मेरा नाम महक है और आज हम सीखेंगे दो नंबर के ठाकुर जी की ड्रेस। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। पहले हम यहाँ पर थ्री चेन लेंगे, वन टू और थ्री। थ्री चेन लेने के बाद एवरी लूप में हम दो बार डबल क्रोशिया करेंगे, जैसा कि हम नॉर्मल घेरे में करते हैं। फर्स्ट रो हमारी होती है जिसमें हम दो बार एवरी लूप में डबल क्रोशिया करते हैं। तो ऐसे ही करते हुए मैं ये पूरा राउंड बनाऊंगी, एवरी लूप में दो बार डबल क्रोशिया करते हुए। तो देखिए फर्स्ट रो में हमारे पास यहाँ पर जो फंदे थे यानी कि लूप थे वो से ही हमारे सिक्सटीन, तो सिक्सटीन के ऊपर हम thirty two time double crochet करेंगे। तो देखिए मैं ऐसे ही करते हुए ये डबल क्रोशिया बना लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और अब मैं इसे थर्ड चेन के साथ जॉइंट करूँगी। अब नेक्स्ट राउंड बनाएंगे, one two three, three chain, next loop में एक बार डबल क्रोशिया और उससे नेक्स्ट में दो बार डबल क्रोशिया, यानी कि एवरी थर्ड चेन में हमने दो बार डबल क्रोशिया करना है। ये देखिए एक बार डबल क्रोशिया, नेक्स्ट चेन में भी एक बार डबल क्रोशिया। अभी हमारा थर्ड आएगा, थर्ड में हम दो बार डबल क्रोशिया करेंगे इस तरीके से। ये देखिए, ये देखिए इसी तरीके से करते हुए हम ये राउंड कंप्लीट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने ये राउंड कंप्लीट कर लिया है और अब मैं इसे थर्ड चेन में ज्वाइंट करूँगी इस तरीके से। फिर से वन टू थ्री। अब हम यहाँ पर एवरी फोर्थ चेन में दो बार डबल क्रोशिया करेंगे। ये देखिए नेक्स्ट में एक बार, इससे नेक्स्ट में भी एक बार और इससे नेक्स्ट में हम दो बार करेंगे। एक हमारी तीन की चेन हुई, दो बार डबल क्रोशिया और ये दो बार डबल क्रोशिया। ये देखिए एक चेन, एक डबल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया और फिर फोर्थ वाले में दो। तो ऐसे ही मैं ये राउंड कंप्लीट करूँगी और इससे नेक्स्ट एवरी फिफ्थ में दो बार डबल क्रोशिया करते हुए वो राउंड भी कंप्लीट कर लूँगी। तो मैं ऐसे ही ये दोनों राउंड्स बना लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स ऐसे मैंने फोर राउंड्स कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम यहाँ पर डिज़ाइन डालेंगे। देखिए one two three four five six, six time chain बना के लूप को बड़ा करेंगे। और अब हम यहाँ पर पिंक कलर का थ्रेड जो है वो ऐड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने ये पिंक कलर में नॉट लगा लिया है और अब मैं इसे देखिए नेक्स्ट वाली चेन में जॉइंट कर दूंगी।
इस तरीके से। और हम यहाँ भी सिक्स चेन बनाएँगे। <coughs> वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स। सिक्स चेन बना लेंगे। सिक्स चेन बनाने के बाद लूप बड़ा करेंगे। और अब देखिए, इस लूप को पीछे करके स्काई ब्लू कलर के थ्रेड को हम आगे लाएँगे और नेक्स्ट चेन में एग्जैक्टली नेक्स्ट यानी कि थर्ड चेन थर्ड चेन में हम इसे जॉइंट कर देंगे सिंगल क्रोशिया से। फिर से देखिए, इसे मैं यहाँ पर, ये देखिए बिल्कुल जो आप पिंक जहाँ पे हमने जॉइंट किया था उससे नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया से जॉइंट करेंगे। One, two, three, four, five और सिक्स। सिक्स चेन बनाएँगे, लूप बड़ा करेंगे। अब ऐसे ही पिंक कलर के थ्रेड को पिक करेंगे हम पीछे से, जो हमने लूप बड़ा करके छोड़ा था। अब स्काई ब्लू कलर के थ्रेड को पीछे कर देंगे और पिंक कलर के थ्रेड को हम आगे लेकर आएँगे और बिल्कुल साथ वाली चेन में इसे हम सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पर भी हम छः बार चेन बनाएँगे। One, two, three, four, five और सिक्स। सिक्स चेन बनाने के बाद इसे छोड़ देंगे पीछे की तरफ और स्काई ब्लू वाले कलर को उठा करके आगे की तरफ लाएंगे और बिल्कुल साथ वाली चेन में जहाँ हमने पिंक जॉइंट किया है उसके साथ वाली चेन में ही स्काई ब्लू कलर को सिंगल क्रोशिया से जॉइंट करेंगे। फिर से one, two, three, four, five और सिक्स। ये देखिए हमारा डिज़ाइन इस तरीके से बनेगा। अब हम पिंक को आगे लेकर आएंगे। ये देखिए बिल्कुल साथ वाली चेन में ही हम इसे जॉइंट करेंगे। बिल्कुल इजी डिज़ाइन है, आप ये डिज़ाइन यूज़ करके किसी भी ड्रेस को बना सकते हैं, किसी भी साइज़ की। ये देखिए इस तरीके से फिर से छः चेन बनाएंगे, इसे बैक कर देंगे और फिर स्काई ब्लू कलर के थ्रेड को आगे करेंगे। देखिए इसी तरीके से ये लेयर्स एक दूसरे के ऊपर आती जाएंगी। इसी डिज़ाइन को फॉलो करते हुए मैं पूरा राउंड बनाती हूँ। ये देखिए मैंने ये राउंड बना लिया है। अब हम इसे जॉइंट करेंगे। ये देखिए जहाँ हमने स्काई ब्लू कलर का वर्क स्टार्ट किया था उसके बाद पिंक आने पर पिंक कलर की जहाँ से हमने पिंक वाला डिज़ाइन शुरू किया था वहाँ से हम एक स्लिप स्टिच करेंगे इस तरीके से। थ्रेड थोड़े उलझ जाते हैं बट कोई बात नहीं, इसे हम निकाल सकते हैं। अब ये जो स्काई ब्लू वाला थ्रेड था हमारा, इसे हम यहीं पे कट कर देंगे जहाँ हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था। तो मैं थ्रेड कट करती हूँ। ये देखिए मैंने थ्रेड कट कर ली है और इसे अब हम पीछे से निकाल लेंगे थ्रेड्स को और पीछे एडजस्ट कर देंगे। इन्हें हम और नहीं काटेंगे, एडजस्ट कर देंगे पीछे। बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है। देखिए आप ये इससे ज़ीरो नंबर, एक नंबर, दो नंबर किसी भी साइज़ की ड्रेस इजीली बना सकते हैं। ये देखिए, ये पिंक कलर के थ्रेड को भी मैं पीछे एडजस्ट कर दूँगी। ये देखिए तो ये डिज़ाइन हमारा कितना प्रिटी लग रहा है। छोटे नंबर ठाकुर जी की ड्रेस के लिए ये डिज़ाइन बहुत ही प्रिटी है और झटपट से बनने वाला डिज़ाइन है। इस ड्रेस को बनाने के लिए वूल की भी कम ज़रूरत पड़ती है, थोड़ी सी वूल में ही अच्छा डिज़ाइन बन जाता है। तो अब हम इसमें थोड़ी डिटेलिंग करेंगे। इसके लिए मैं पिंक कलर का थ्रेड ले रही हूँ, नॉट लगा रही हूँ और इसे देखिए हम फर्स्ट सेकंड सेकंड वाले में इस तरीके से पिक करेंगे और यहाँ पर एक चेन बनाएंगे, सिंगल क्रोशिया करेंगे। फिर से देखिए नीचे से पिक करेंगे, ये देखिए बहुत इजी है। नीचे से ऐसे पिक करेंगे एक लूप, ऊपर से लेकर आएंगे और यहाँ पर ऊपर सिंगल क्रोशिया बना देंगे। फिर से बताती हूँ मैं आपको, लूप लेना है और सिंगल क्रोशिया करना है। तो ऐसे ही करते हुए मैं ये पूरा राउंड जो है वो कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं अपने वर्क के एंड में आ गई हूँ और ऐसे ही करते हुए मैं ये जॉइंट कर दूँगी। नीचे से पिक करेंगे और ऊपर सिंगल क्रोशिया कर देंगे। ये बहुत ही इजी है और बहुत ही प्यारा लगता है, ड्रेस के ऊपर उठाव आता है इससे। ये देखिए इस तरीके से फिर से पिक करेंगे चेन और ये ऐसे। अब मैं इसे सिंगल क्रोशिया करूँगी और फिर स्लिप स्टिच से जो हमने फर्स्ट सिंगल क्रोशिया किया था उसे इसके साथ जॉइंट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से मैं फर्स्ट चेन में इसे स्लिप स्टिच से जॉइंट कर दूंगी और थ्रेड को जो है वो हम नीचे की तरफ से निकाल लेंगे। नॉट लगा देंगे यहाँ पर और थ्रेड को नीचे की तरफ से हम हाइड कर देंगे इस तरीके से। तो अब हमारी ड्रेस जो है वो बिल्कुल बन करके रेडी है। मैं इसे आपको अपने ठाकुर जी को पहना करके दिखाती हूँ, जो हमारे दो नंबर के ठाकुर जी हैं। आप भी ऐसी ही प्यारी सी ड्रेस अपने kanhaji के लिए बना सकते हैं। बहुत ही इजी है बनाने में। देखिए मैं इसे ठाकुर जी को पहना करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे गोविंद जी को कितनी प्रिटी लग रही है। आप चाहें तो घेरा और भी बड़ा कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में इस प्यारी सी ड्रेस की कैप के साथ। कैसे ही खुश रहिए और ठाकुर जी की प्यारी प्यारी ड्रेसेस बनाते रहिए। देखिए मेरे गोविंद जी कितने प्रिटी लग रही हैं इस ड्रेस में।
जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स।